बिहार के फारविस गंज से रेलवे एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन शुरू करने जा रही है यह ट्रेन अक्टूबर के महने में चालू हो जाएगी और इस ट्रेन का जो नंबर रेलवे के तरफ से जारे किया गया है उसकी बात करेंगे इस वीडियो अप्रेट में और साथ ही अन्य जानकारी के बारे में उसे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किये हैं सब्सक्राइब तो करने सब्सक्राइब भारतिय रेलवे के तरफ से यूपी के रास्त आगरा कैंट के लिए एक नई सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन बिहार के फारविस गंज रेलवे स्टेशन से चलाई जाएगी ट्रेन नमबर 04195 के साथ ये ट्रेन आगरा कैंट से फारविस गंज वाया गोड़कपूर और ट्रेन नमबर 04196 के साथ ये ट्रेन फारविस गंज से आगरा कैंट वाया गोड़कपूर होकर चलेगी यह जानकाडी CPRO के द्वारा दी गई है बताये गया कि आगरा केंट से फार्विस गंज के मदे चलने वाली सबताही की ट्रेन आगरा केंट से सुबा पांच बजे प्रस्थान करके रात में यह ट्रेन बारा बच कर पंदरा मिनिट पर गोड़क पूर आएगी जिसके बाद यह ट्रेन यहां से प्रस्थान करने के बाद यह ट्रेन दो प़र 3 बच कर 15 मिनिट पर फार्विस गंज पहुँचेगी वापसी दिशा में यह ट्रेन ट्रेन नमबर 04196 के साथ फार्विस गंज से आगरा केंट के लिए चलेगी जहांपर की फार्विस गंज से साम च्छा बच कर 40 मिनट पर यह ट्रेन प्रस्थान करके अगले दिन सुभा में 9 बच कर 55 मिनट पर गोड़क पूर आईगी और यहां से प्रस्थान करने के बाद यह ट्रेन सुभा 7 बजे यह ट्रेन आगड़ा कैंट पहुंचेगी इस ट्रे पर एक डारेक्ट ट्रेन का संचलन सुरू होने जाला है जो कि फार्विस गंज से गोड़क पूर होते हैं आगरा कैंट और आगरा कैंट से गोड़क पूर होते हैं फार्विस गंज के लिए चलेगी तो आने वाले नए ट्रेनों के लिए टेस्ट अब डेट के लिए हमारे इसे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कसा लगा कमेंट बॉक्स में रता है